नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि दिवाली से पहले हिमाचल के लोगों को बड़ा झटका। तो क्या न्यूज़ आई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि दिवाली से पहले महंगाई का झटका, हिमाचल में व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर के दाम दो हज़ार रुपये के पार। तो हिमाचल प्रदेश में दिवाली से पहले जो है हिमाचल की जनता को महंगाई का झटका लग गया है। हिमाचल में व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर के दाम दो हज़ार रुपये के पार हो गए हैं। सोमवार को जो है गैस कंपनियों ने व्यावसायिक एलपीजी के दाम में जो है दो सौ छियासठ रुपये की बढ़ोतरी की है। इससे प्रदेश में अब होम डिलीवरी के साथ व्यावसायिक एलपीजी सिलेंडर के जो है दो हज़ार एक सौ इकहत्तर रुपये चुकाने होंगे। वहीं घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम में कोई बढ़ोतरी नहीं की गई है। घरेलू उपभोक्ताओं को अक्टूबर महीने के दामों पर ही होम डिलीवरी के साथ जो है करीब एक हज़ार दो रुपये की चुकाने होंगे। रसोई गैस सिलेंडर में लगी महंगाई की आग के साथ साथ राजधानी शिमला में सामान्य पेट्रोल के प्रति लीटर दाम भी सौ रुपये के पार चल रहे हैं। जनजातीय जिले लाहौल स्पीति की लाहौल घाटी के एकमात्र पेट्रोल पंप छुरपक में पेट्रोल एक सौ दस रुपये और डीजल सौ रुपये प्रति लीटर के पास पहुंच गया है। पंप और पेट्रोल के दाम एक सौ आठ दशमलव पचहत्तर तथा डीजल के जो है निन्यानवे दशमलव जीरो पाँच रुपये प्रति लीटर रहे। जाने पिछले चार महीनों के दाम। तो जुलाई में घरेलू रसोई गैस सिलेंडर जो है पच्चीस दशमलव पचास रुपये और व्यावसायिक सिलेंडर जो है बासी रुपये महंगा हो गया था। अगस्त में घरेलू एलपीजी सिलेंडर के दाम पच्चीस रुपये बढ़े थे। इसके बाद सितंबर में घरेलू प्रदेश घरेलू गैस सिलेंडर के दाम जो है पच्चीस रुपये बढ़े थे। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। तो सिलेंडर जो है वो व्यावसायिक सिलेंडर जो है दो हज़ार के पार जो है पहुंच चुका है। दिवाली से पहले लोगों के लिए ये एक बहुत बड़ा महंगाई का झटका जो है लोगों को दिया गया है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।